हेलो गाइस, मैंने पिछली बार एक वीडियो बनाया था, यूट्यूब पे डाला था, लिंक्डइन पे भी डाला था, आ, माल्टा में जॉब सेक्टर्स के बारे में कि यहाँ पर आ, माल्टा में स्पेसिफिकली डेटा साइंटिस्ट की jobs, AI की jobs, machinelearning, software development, Java developer, इन सब की jobs कितने आराम से मिल जाती हैं और वर्क परमिट भी यहाँ के सारे एम्प्लॉयर्स को पता है। पर आज मैं एक दूसरे टॉपिक के बारे में बात करूँगा। मैंने बहुत दिनों से कभी बनाया नहीं इसके बारे में वीडियो, पर मैंने सोचा आज बना देना चाहिए इस बारे में वीडियो, जो कि बहुत लोग इस भ्रम में रहते हैं कि सच है। तो मैंने बैचलर्स के बाद सीधा masters करने आया था Ireland में, और मैंने अपना masters कंप्लीट किया AI में। वहाँ पे टेन मंथ्स का कोर्स होता है ये एम एस सी AI। और बहुत अच्छी बात है कि बहुत सारी कंट्रीज़ में AI का कोर्स है ही नहीं, स्पेशलाइजेशन कोर्सेज अवेलेबल नहीं है। अगर आप यूएस जाएंगे, कनाडा जाएंगे, वहाँ पे दो साल का masters होगा, पैसे भी बहुत सारे खर्च हो जाएंगे और एक साल उसका स्पेशलाइजेशन होगा, जो कि बहुत ज़्यादा खर्चा भी होता है। लोगों के पास इतना फाइनेंशियल स्टेटस नहीं है कि पचास लाख, चालीस लाख, अस्सी लाख तक खर्च कर दें और उसके बाद आ, एक डिग्री के लिए, जिसके बाद जॉब भी गारंटी ना मिले। किसी को एच वन बी का प्रॉब्लम हो जाता है, किसी को वीज़ा नहीं मिलता किसी और कारण से। तो ये तो बहुत अच्छी बात है कि Ireland एक देश है जहाँ पर आराम से आप masters में एडमिशन भी मिल जाएगा आपको। आईएल्ट्स में कुछ खास स्कोर भी नहीं चाहिए, सिक्स पॉइंट फाइव सिक्स, कोई कोई तो फाइव पॉइंट फाइव आईएल्ट्स स्कोर में भी एडमिशन दे देते हैं। जी आर ई का पेपर देना नहीं है और सीधा बैचलर्स के बाद आप आ, आ सकते हो। वर्क एक्सपीरियंस की भी ज़रूरत नहीं है, वर्क एक्सपीरियंस है तो अच्छा है, तो आप आ सकते हो। और AI की डिग्री, डेटा साइंस की डिग्रीज बहुत हैं वहाँ, और बहुत सारे education इंस्टीट्यूशंस प्रमोट करते हैं उसको। इंडिया में एजेंट्स होते हैं जो आपका एडमिशन बड़े आराम से करा देते हैं। मतलब इतने आराम से शायद ही कहीं एडमिशन हो पाता होगा, दो ही मिनट में मतलब आप सारे डॉक्यूमेंट्स दोगे और एक हफ्ते में एडमिशन भी आ जाएगा, पैसे भर दो और चले जाओ। बहुत ही सिंपल है। मतलब ये तो शायद शायद ही किसी और देश में इतने आसानी से हो जाता होगा एडमिशन। पर आज हम उसके बारे में बात नहीं करेंगे कि वहाँ पे एडमिशन आसानी से होता है कि नहीं, AI कितना अच्छा है कितना नहीं। पर हम इस बारे में बात करेंगे कि वहाँ पे जॉब सेक्टर IT में रियलिटी है क्या। दुनिया भर में लिंक्डइन में सब के सब डालते रहते हैं, रोज़ रोज़ डालते रहते हैं कि हमें जॉब मिली Ireland में, हमें जॉब मिली यहाँ मिली वहाँ मिली। पर एक्चुअल में ये रियलिटी है नहीं। Ireland में दो बातें हैं, masters तो बड़े आराम से हो जाती है और वहाँ के गवर्नमेंट ने Stamp1g नाम का एक वीज़ा भी निकाल के रखा हुआ है जिसमें आप masters के दो साल के बाद तक जॉब ढूंढ सकते हो। उसमें कोई कैटेगरी भी नहीं है कि आपकी कितनी सैलरी होनी चाहिए, कम भी हो सकती है ज़्यादा भी हो सकती है। थर्टी टू थाउजेंड यूरो से ज़्यादा की हो गई तो दूसरे स्टैम्प में कन्वर्ट हो जाएगी, उससे कम की हुई तो Stamp1g में रह सकते हो और दो ही साल नहीं उसके बाद भी रह सकते हैं। पर रियलिटी ये नहीं है। वो दो साल क्यों है ये तो मुझे पता नहीं, लेकिन मैंने जिस साल में masters करी Ireland से, 2020 में मेरी masters कंप्लीट हुई, 19 में शुरू हुई थी, उस समय रियलिटी ये थी कि किसी को आठ नौ महीने तक मास्टर्स के बाद जॉब ही नहीं मिली, जॉब मिलती ही नहीं है वहाँ। मतलब कि एप्लीके अगर आपके वहाँ पे एप्लीकेशन आ रहे हैं AI masters, मतलब AI के बाद AI का जॉब है, machinelearning का जॉब है, वो बस आउटराइटली रिजेक्ट हो जाता है। इंटरव्यू तो इंटरव्यू की तो बात ही नहीं आती है। इंटरव्यू तो आएगा तब आप रिजेक्ट होगे तो बात है, इंटरव्यू ही नहीं आता। और अगर इंटरव्यू आता है तो टेक्निकल राउंड तक तो इंसान पहुंचता ही नहीं है, पहले में ही वो रिजेक्ट कर देते हैं, पता नहीं क्यों। लेकिन शायद इंडियन हो गए, उनको वर्क परमिट करना पड़ेगा या Stamp1 देना पड़ेगा, या पता नहीं क्यों, शायद आपका वीज़ा दो साल के बाद आप रहे ना रहे, ये सब कारण की वजह से वहाँ तो जॉब देते नहीं है। ऑन एन एवरेज जितने लोग मेरे साथ मास्टर्स में गए थे, किसी को भी नौ महीने से पहले कोई जॉब नहीं मिली। और मोस्टली क्या होता है, वहाँ पर लोग जॉब में सेटल कर जाते हैं, मतलब जो उनका प्रोफाइल नहीं होता उसमें। तो अगर आपने AI में मास्टर्स करा और आपको लगता है machinelearning की आपको जॉब मिल जाएगी वहाँ, तो ये तो मतलब सपने जैसा है। वहाँ पर लोग करते क्या हैं, AI में मास्टर्स करते हैं, वापस से Software डेवलपमेंट की जॉब करने लग जाते हैं जो इंडिया में पहले ही कर रहे थे। मतलब कोई मतलब नहीं है इस बात का। यहाँ वहाँ से इतना पैसा वैसा खर्च करके आते हैं, वो तो सीधा वर्क परमिट पर किसी भी ईयू देश में जा सकते थे। मतलब ये तो एक तरीके का ऐसा मतलब मार्केटिंग स्ट्रेटजी बना दिया है कि Ireland आइए और वहाँ पे आपको सब मिल जाएगा। ऐसा है नहीं, बिल्कुल भी नहीं है। ऑन द कॉन्ट्ररी इतने सारे लोग मैंने देखे हैं जिनको लोन लेकर आए हैं बीस लाख का, पच्चीस लाख का, पंद्रह लाख का, जॉब मिल नहीं रही है तो पार्ट टाइम करना पड़ रहा है, पार्ट टाइम करके उससे लोन देना पड़ रहा है, एक साल तक यही करते जा रहे हैं, आपका प्रोफाइल बेकार हो जाता है। एक साल के बाद लोग पूछते हैं आप क्या कर रहे थे, तो हम तो पार्ट टाइम कर रहे थे क्योंकि हमें लोन भरना था। और उसके बाद थका के इंडिया चले जाते हैं या किसी और यूरोपियन कंट्री चले जाते हैं, या या जॉब मिलता भी है तो IT support, IT support engineer, मतलब Software डेवलपमेंट तो कर रहे थे इंडिया में, वो छोड़कर आए Ireland में, Ireland में मास्टर्स कर ली AI में, और AI में करने के बाद चलेगा IT support में। तो <laughs> मजबूरी की वजह से ही जाता है हर कोई, तो मजबूरी की वजह से चले जाते हैं कि लोन वोन भरना है, और आ, उसके बाद कुछ कॉन्क्रीट डेवलपमेंट तो हो नहीं पाता प्रोफाइल को लेकर। तो मैं सबको ये बताना चाहूँगा, मेरे को लिंक्डइन पे हर हर दूसरे दिन कोई ना कोई इंसान ये ज़रूर पूछता है कि मैं इंडिया से हूँ, मैं कॉग्निजेंट में काम करता हूँ, मैं एचसीएल में काम करता हूँ, मैं यहाँ काम करता हूँ और मैंने मास्टर्स करने की सोची है तो मैं Ireland आ जाऊँ, Ireland में मास्टर्स कैसी है, उसके बाद जॉब मिल जाती कि नहीं। तो ये मैं सबको बता दूँ कि जॉब जॉब की बात तो भूल जाओ, मास्टर्स तो अच्छा है, मास्टर्स हो जाएगा आपका, आपको जितना नॉलेज चाहिए education में मिल जाएगा, अच्छा खासा मिल जाएगा। शायद इंडिया में उतना, मैंने तो एम टेक इंडिया से नहीं करी है, शायद उससे बेटर मिल जाएगा, आ, सस्ते में भी हो जाएगा, क्योंकि शायद ही किसी और देश में आठ नौ लाख की फ़ीस होगी और आठ नौ लाख रहने मतलब पंद्रह सोलह लाख में मास्टर्स हो जाएगा आपका। ये तो इंडिया में एम बी ए भी बीस लाख का होता है।
तो ये तो बहुत अच्छा है, ये तो बिल्कुल मानना पड़ेगा कि इससे सस्ता कहीं मास्टर शायद ना हो पाए, शायद जर्मनी में हो पाए, पर यहाँ और वहाँ जर्मन वगैरह जानना पड़ता है, यहाँ पर वो भी नहीं है आपको प्रॉब्लम क्योंकि इंग्लिश स्पीकिंग है। तो तो ये मैं सबको बता दूँ कि यहाँ पर मास्टर्स तो आप कर लोगे, पर जो जो जितने भी लोग और जितने भी एजेंसीज और जितने भी कॉलेजेस, जितने भी इंडिविजुअल्स आपको ये बताते हैं कि Ireland में मतलब बहुत रोज़ी पिक्चर है, आप वहाँ जाओगे, जाते ही आप मास्टर्स कर लोगे, जाते ही आपको पार्ट टाइम भी मिल जाएगा, पार्ट टाइम के बाद आप उससे खर्चा भी निकाल लोगे, आप जॉब भी कर लोगे और आप एकदम से सक्सेसफुल हो जाओगे, तो ऐसा है नहीं। मेरे एक्सपीरियंस में तो ऐसा कोई भी नहीं था। और जितने जितनों को भी उसके बाद मिला कोई भी अच्छा रोल, वो इतने स्ट्रगल के बाद मिला, इतने स्ट्रगल के बाद तो इतना इंडिया में भी नहीं होता। मेरे कितने दोस्त इंडिया चले गए, पंद्रह बीस लाख का पैकेज उठा लिया उन्होंने बिना स्ट्रगल के Ireland के मास्टर्स से, और Ireland में रहते हुए Stamp1g होते हुए उनको कोई जॉब नहीं दिया। अब वही लोग, ऐसा तो होगा नहीं कि इतने बेवकूफ़ थे कि Ireland में उनको जॉब ही नहीं मिली और इंडिया जाते कुछ चमत्कार हो गया और मतलब इतना बड़ा इंडिया में पंद्रह सत्रह लाख का पैकेज लगना बहुत मुश्किल काम है। वही लोगों का लग गया, वही लोगों का हो वहाँ पर हो गया और Ireland में ही उनका नहीं हुआ। तो कुछ तो सिस्टम में फ्लॉ है। इतने सारे मेरे एम्प्लॉयर से बात हुई, इतने सारे एजेंट से बात हुई वहाँ पर, वहाँ पे IT recruitment agencies होती हैं जो कंपनी और आपके बीच में होती हैं, वो आपका इंटरव्यू सेटअप कराती हैं और आपका जॉब में हो जाता है, ऐसा मतलब होना चाहिए। तो वो एजेंट से मैंने कम से कम, मैं जब Ireland में था 2019 के बाद 2020 में मेरा मई में ख़त्म हुआ, मेरे को सितंबर में Stamp1g मिल गया और मैंने जॉब में अप्लाई करना शुरू कर दिया था 2020 जून से, मई से, मई से लेकर दिसंबर तक मैंने अनगिनत नंबर ऑफ एजेंट से बात करी, सबने मुझे कह दिया आपके पास Stamp1g है ना, हम नहीं चाहते, हाँ या तो आप ईयू सिटीज़न हो या स्टैम्प 4 ले लो जो यहाँ पे परमानेंट रेजिडेंसी कहलाता है Ireland में, और आपको इंटरव्यू रखेंगे। आधों ने तो ये कह दिया, बाकी तो कभी किसी के इंटरव्यू आए नहीं। इंटरव्यू आए तो टेक्निकल राउंड तक कुछ गया नहीं, क्योंकि मुश्किल से एक इंटरव्यू आता था, जैसे ही वो पूछते थे कि आपके पास कौन सा वीज़ा है, बस बस वही बात ख़त्म हो जाती थी। तो ये पूरी रियलिटी है Ireland की। तो आ, मैं बस ये बात बताना चाहता था और सामने रखना चाहता था कि this is the reality of job sector, IT job sector in Ireland. There is a fake propaganda on all of the internet. ये प्रोपोगंडा बिल्कुल ठीक है कि वहाँ मास्टर सस्ती है, बहुत सारे एजेंट्स बोलते हैं वहाँ मास्टर सस्ती है, सही है, बिल्कुल सही है, मास्टर सस्ती है, आपको Stamp1g मिल जाएगा, यहाँ तक तो प्रोपोगंडा ठीक है क्योंकि ये सच्चाई है। इसके बाद का जो फेक प्रोपोगंडा फैलाते हैं, पूरे पूरी दुनिया में फैला रखा है कि Ireland में आकर आपकी दुनिया संवर जाएगी, ख़राब हो जाएगी, आपका प्रोफाइल ख़राब हो जाएगा। इतने सारे लोगों को मैंने देखा स्ट्रगल करते रहे करते रहे करते रहे, अच्छी प्रोफाइल छोड़ के, अच्छा पैकेज छोड़ के इंडिया से आए, और यहाँ पे आने के बाद प्रोफाइल भी ख़राब हो गई, और अब वो और कहीं जा भी नहीं सकते क्योंकि Ireland ईयू में तो आता नहीं है, तो वो कहाँ शिफ्ट करे? किसी भी ईयू कंट्री में जाने के लिए फिर वर्क परमिट करना पड़ेगा। बात तो वही आ गई, तो फिर आप इंडिया से ही वर्क परमिट कर लेते। और अभी मैं माल्टा में जॉब करता हूँ तो माल्टा में सीधा मेरा इंडिया से वर्क परमिट हुआ। वो अलग बात है कि आजकल टाइम बहुत लग रहा है वर्क परमिट पर, और इंडिया से हुआ। और Ireland में रहकर भी वही सिचुएशन आनी है। तो सोच समझ के masters करने जाइए, खासकर उन लोगों के लिए जो इंडिया में हैं और जो सोचते हैं कि Ireland जाके masters करना चाहिए। बहुत लोग मुझसे पूछते हैं तो मैं बार बार थक जाता हूँ सबको मैसेज पे रिप्लाई करते हुए कि ये है रियलिटी, ये है रियलिटी। फिर वो बाद में खुद रिसर्च करते हैं और खुद ही नहीं जाते। इतने सारे लोगों को का प्लान था जाने का, और उन्होंने मुझसे जब रियलिटी सुनी और दस लोगों से और सेम ही बात सुन ली, तो उसके बाद उन्होंने भी ड्रॉप कर दिया वो प्लान, क्योंकि इतना पैसा लगा के ठीक है नॉलेज के लिए चले जाओ, नॉलेज के लिए कोई जाने की प्रॉब्लम ही नहीं है। आप नॉलेज ले लिया आपने, Stamp1g मिल गया, जॉब नहीं मिली तो क्या हुआ, कहीं और कर लोगे, है ना, इंडिया आ जाओगे, इंडिया में कर लोगे। नॉलेज के लिए जाना तो, तो बहुत अच्छा है, पीएचडी के लिए जाना तो, तो बहुत अच्छा है। पर अगर आपको लगता है, और ये बात अगर किसी ने आपके दिमाग में भर दी है कि Ireland जाकर बड़ा मतलब लाइफ बहुत अच्छी हो जाएगी, तो लाइफ ऐसा अच्छी होगी नहीं। मैंने तो, मैं इकलौता नहीं हूँ जो ये बोल रहा हूँ, बहुत सारे लोगों को मैं जानता हूँ, बहुत मतलब इतने सारे लोगों को मैं जानता हूँ जो ये इसके थ्रू गुजरे हैं, पर आज की डेट में उनको अगर कोई भी जॉब मिल गई है ना Ireland में, तो वो यही बोलेंगे कि Ireland इज़ द बेस्ट. तो ये एक पता नहीं लोगों को क्या हो जाता है, एकदम से बदल जाते हैं। अब तक तो सब क्रिप करते रहे, अब दो साल, एक साल, दो साल के जॉबलेस रहने के बाद जिसको जॉब मिल गई है वो दिन भर गाना गाता है कि Ireland इज़ द बेस्ट. तो ये ये रियलिटी है, मैं बताना चाह रहा था। जो भी जो भी जाना चाहता है वो सोच समझ के जाए, ये ज़रूर सोच के जाए कि masters तो हो जाएगी, पर ये सोच के ना जाए कि जॉब मिल जाएगी। किसी भी एम्प्लॉयर से आप पूछ लेना, वहाँ पे किसी भी एजेंट से पूछ लेना, किसी भी कंपनी से पूछ लेना, हर कोई यही कहेगा कि हम प्रेफर नहीं करते Stamp1g होल्डर को, Stamp1 होल्डर को हम नहीं प्रेफर करते, हम तो ईयू सिटीज़न को ही प्रेफर करेंगे। वो वैकेंसी छोड़ देंगे, वहाँ एडवर्टाइज़ करते रहेंगे, उनको कोई नहीं मिलेगा, लेकिन इंडियन को जॉब नहीं देंगे, मतलब NonEU को जॉब नहीं देंगे। स्पेसिफिकली इंडियन नहीं बोलना चाहता, NonEU और देशों से भी लोग आते हैं, तो पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, जितनों को भी वीज़ा चाहिए Stamp1g जिनका होना कंपलसरी होता है, उनको जॉब नहीं मिलता। So this is a reality which I wanted to tell to all of the people on LinkedIn. मेरे बहुत सारे कनेक्शंस हैं लिंक्डइन पे जो Ireland से हैं, जो ये बात शायद कमेंट भी करें कि ऐसा तो कुछ नहीं है, ऐसा तो कुछ नहीं है, पर आप किसी के भी प्रोफाइल में जाके देख लेना, जितने भी मेरे कनेक्शन है ना लिंक्डइन पे, सबसे देख लेना, there are very few lucky people. और हाँ, एक और बात, जॉब मिलने का एक और तरीका है Ireland में।
रेफरेंस और हिंदी में बोला है तो सिफारिश। तो क्या होता है कि मान लो आपकी गलती से लॉक जॉब लग गई है, लकी हो आप, और आपने अपने दोस्त की सिफारिश कर दी, तो ये तो होगा ही नहीं कि एक तो पहली बात इंडियन की सिफारिश मानते नहीं है, लेकिन अगर मान ली तो फिर दुनिया भर वहाँ अप्लाई कर दे, एम आई टी हार्वर्ड का बंदा वहाँ अप्लाई कर दे, उसको जॉब नहीं देंगे, वो सिफारिश से मिल जाएगी उसको। सिंपल सा टेक्निकल इंटरव्यू होगा, वो टेक्निकल भी उसको क्यों कहते हैं पता नहीं, टेक्निकल जैसा तो कुछ पूछते नहीं है, लेकिन आ, उनको मिल जाती है। तो आइदर आप दोस्ती कर लो, सिफारिश कर लो, पब चले जाओ, वहाँ दोस्त बना लो और ऐसे जॉब ले लो, ये ये एक तरीका है। दूसरा तरीका है कि आप सिंपली ऑनेस्ट आदमी की तरह अप्लाई करो, बिना दोस्ती सिफारिश के कोशिश करो। रेफरल को मैं बुरा नहीं कहता, पर मैं ये कहता हूँ कि अगर रेफरल से ही जॉब लगना है, यही सिस्टम बना दिया है पूरी कंट्री में, पूरी कंपनीज ने मिलकर, ये तो अनफेयर है। मतलब मैं इंडिया से हूँ, वहाँ पर मैंने खुद ही जॉब ले ली थी, मैं माल्टा आ गया, माल्टा में मैंने खुद खुद ही जॉब ले ली। रेफरेंस एक हद तक चलता है, पर रेफरेंस ही नहीं चलता, मतलब सिर्फ रेफरेंस ही आप चला दोगे तो फिर तो मतलब ही नहीं है, फिर तो मास्टर्स भी क्यों करना है मेरा, आप कैसे भी ले लो फिर जॉब। मतलब तो अगर जो जो ऐसे सोशलाइज नहीं करते, नॉर्मली आप जाते हैं कॉलेज या फिर पढ़ते हैं, उसके बाद सोचते हैं हम अप्लाई करेंगे और जॉब मिल जाएगी, वो लोग का तो आ, बहुत मुश्किल है Ireland में काम होना। और मैं Ireland की बोल नहीं रहा, हो सकता है और सारी कंट्रीज़ में भी ऐसा होता हो, पता नहीं। मैं तो Ireland में ही मास्टर्स करी है तो मुझे वहाँ का सिस्टम पता है। और फिर मैं माल्टा आया, यहाँ पर मैंने देखा बड़ा सिस्टम अच्छा है, सीधा ही जॉब मिल जाता है, आप अप्लाई करो, इंटरव्यू होता है, जॉब मिल जाता है। That should be the way it should be. So यहाँ पर मैंने माल्टा में education तो करी नहीं है, तो मैं बोल नहीं सकता कि वहाँ पे क्या स्टैम्प मिलता है क्या नहीं मिलता। इंडिया से वर्क परमिट आराम से माल्टा में IT sector के लिए मिल जाता है। आजकल थोड़ी अपॉइंटमेंट्स की प्रॉब्लम हो रही है, एक एक साल तक अपॉइंटमेंट ही नहीं मिल रही वीज़ा स्टैंपिंग के लिए, पर जॉब आपको मिल जाएगा। अब वीज़ा वीज़ा आप सेटल करते रहो जब तक आपका मन है, जब तक कम, कंपनी बुलाना चाहती है तो वेट करते हैं। यहाँ पे यहाँ पे लोग एक, मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ माल्टा में जो एक दो साल तक एम्प्लॉयर को वेट कराए और एम्प्लॉयर ने कहा कोई बात नहीं, आप जब आओगे, जब वीज़ा हो जाएगा आ जाना। उन्होंने अपनी इंडिया की भी जॉब नहीं छोड़ी, करते रहे काम और आ गए। मतलब ये ये तो ड्रीम कम ट्रू है यूरोप में, जो मैंने माल्टा में देखा। भाई ये किसी को राय नहीं दे रहा कि माल्टा आ जाओ ये हो जाएगा आराम से, शायद आपको बहुत दिक्कतें आ जाएँ, मेरे को भी कुछ कुछ दिक्कतें आई थी, पर जॉब हो जाता है आपको बिना बिना रेफरेंस के, बिना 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 स्ट्रगल करे, एक NonEU कंट्री से Ireland में रहकर Ireland में ही वीज़ा होकर मेरे को तो जॉब मिली नहीं। और ये बात कोई अशेम्ड होने की भी नहीं है, ये ये सच्चाई है। मैं इकलौता ऐसा सिचुएशन में नहीं था, बहुत सारे लोग थे, बहुत सारे, और 90% of the people took jobs which they were more qualified, they the people were more qualified for those jobs, और उन्होंने कुछ भी मिल गया तो ले लिया। दस साल से इंडिया में Software डेवलपमेंट कर रहे थे और Ireland में भी Software डेवलपमेंट करने लग गए, और एक स्पेशलाइज्ड डिग्री करने आए थे Ireland में। स्पेशलाइज्ड डिग्री करके अगर आप उस फील्ड में ही काम नहीं करना चाह रहे थे तो ठीक है, फिर तो बहुत अच्छा है। लेकिन अगर आप पहली बात फ्रेशर हो या फिर अगर आपको एक साल का एक्सपीरियंस है और आपने सोचा है कि आ, मुझे उस फील्ड में काम करना है जिसमें मेरा मन है, जिसमें मैं मास्टर्स कर रहा हूँ, ये अगर सपना लेके आ रहे हो तो वो होगा नहीं। और अगर आ, और अगर अगर आपका बस है कि मुझे जॉब लेना है किसी तरह, बस मैं आ जाऊँ उस कंट्री में, कुछ भी कर लूँगा मैं, बस पैसे आ जाएँ और मैं जॉब ले लूँ, तो फिर तो बहुत बढ़िया है। पर lot of people ask me questions on LinkedIn कि I want to do the specific field, तो मेरे को कैसा रहेगा जॉब। तो मैं उन लोगों के लिए वीडियो बनाया है कि भाई ऐसा नहीं है, दुनिया भर में जिन्होंने यूट्यूब वीडियो बनाया होगा ना, शायद पता नहीं कौन से ज़माने में बनाया होगा, 2010 में बनाया होगा, शायद 2015 में बनाया होगा, नाइनटीन, 2019 के बाद से, ये ये सिर्फ कोविड की भी बात नहीं है, मैंने कितने लोगों से 2018 में मास्टर्स कंप्लीट करे हुए पूछा। एक, एक बंदा तो इतना अच्छा था, उसने मेरा रेफरल से इंटरव्यू लगवाया, फिर वही बात आ गई, वीज़ा स्टैम्प वो, वो रिजेक्ट हो गया। वो बंदे से मैंने पूछा, वो 18 में कर चुका था, उसने खुद बता दिया कि 18 में भी कोई हालात अच्छे नहीं थे। तो ये, ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा, ये ऐसे बहुत लोग कहते हैं। और उसके बाद सडनली सबका रवैया बदल जाता है, जैसे ही उनको कुछ मिल गया तो सडनली कहने लगते हैं ये तो बहुत अच्छा है, अरे भाई आप Ireland आ जाओ, Ireland आके तो लाइफ सेट हो जाएगी। आप कभी उन लोगों के लिंक्डइन प्रोफाइल में करियर गैप देखना, आपको दिख जाएगा। ट्वेंटी में, नाइनटीन में ख़त्म करी होगी, ट्वेंटी में, ट्वेंटी ट्वेंटी में मास्टर्स ख़त्म करी होगी, ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक कभी इंटर्नशिप, तो कभी, अ, कभी लेसर पेड jobs, कभी बुरी प्रोफाइल, और कभी जाके मुश्किल से किसी को कुछ मिल गया होगा, और उसके बाद वो बिल्कुल बोलने लगेगा Ireland इज़ द बेस्ट। तो ये है नहीं। और दूसरी बात, मैंने इ-, इस तक लोगों को देखा है, आठ, eight years experience, seven years experience in India in software development, manager may be और may be senior software developer, Ireland में उनको ग्रेड रोल की जॉब दी, जो कि एक फ्रेशर को दी जाती है। थर्टी टू थाउजेंड यूरो एक फ्रेशर को दिए जाते हैं Ireland में, वो उनको दे दी और फ्रेशर्स को कुछ दिया नहीं। So this is the level of I mean hypocrisy in in that country. और ये कंट्री की बात नहीं, इसमें इसमें कंट्री क्या करेगी, कंपनीज ने ऐसा बना रखा है सिस्टम, इसमें कंट्री भी क्या करेगी, कोई कोई क्या करेगा कि अब कंपनीज ने ऐसे सोच लिया है कि हमें यही करना है, तो आधों को तो स्टैम्प ही नहीं पता, stamp1g, Stamp1 पता ही नहीं है, क्या करेंगे वो। उनको आप समझाते कहाँ तक बैठोगे कि मेरे को Stamp1 है, मैं इंडिया से आया हूँ, ये जब कंपनी को बताया ही नहीं गया है, उनको पता ही नहीं है, तो कैसे मतलब सिस्टम चलने का बहुत मुश्किल है। तो बस मैं यही रियलिटी बताना चाहता था। तो जो भी लोग सोचते हैं कि Ireland में मास्टर्स करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए, लेकिन जॉब की उम्मीद से नहीं करना चाहिए, नॉलेज मिलनी चाहिए, नॉलेज मिल गई तो कहीं भी चले जाओ, लेकिन this is the reality of job sector in Ireland. अब बहुत सारे लोग शायद इसमें कमेंट करें कि मैं झूठ बोल रहा हूँ या फिर गलत बोल रहा हूँ, ये तो मैंने एक्सपीरियंस किया। बहुत सारे लोगों को अगर आप चाहते हो तो मैं टेस्टिमनी के लिए ले आऊँगा एक एक को वीडियो में, और वो बताएंगे आपको रियलिटी। जो इस बात को मानते हैं वो सच्ची से मानते हैं, और जिनको बस बोलना है कि ये तो बहुत ही मतलब हेवन है, तो उन्होंने मन में बना लिया है, तो अब चाहे कुछ भी हो जाए वो मानेंगे नहीं। तो that is all for today and thank you so much.